पूरे देश में नदियों का महत्व आध्यात्म से जोड़ा जाता है लेकिन सत्य परिस्तिती को देखा जाए तो आज राज की नदिया बड़ी मात्रा में प्रदूशित हो रही है जिसके चलते देश में वाटरमेन के नाम से प्रसिद राजजेंद्र सिंग ने इस मुद्द जताई है जहां उन्होंने पताई कि आज राज्य की 60% नदिया पूरी तरह से सूख चुकी है तो बची हुई नदिया बस लोगों का मैल धोने का काम कर रही है जिसके चलते चलो नदी को जाने इस अभियान के तहट नदियों को शुद करने का प्रयास राज्य सरकार की सहा महुत्सब मना रहे हैं हम केवल दो अमृत जानते एक तो अमृत है देश की आजादी और दूसरा है समीधान तो ये दो अमृत तो मुझे समझ में आते हैं पर आप लोगोंने कौन सा अमृत का काम किया है आपने तो इन सारी नदियों को जहरिली बना दिया तो यदि अमृ मौत सब मनाना चाहते हो, तो नदियों के बारे में सोचो, जो नदियां बीमार है, वो नदियां यदि अम्रित वाहिनी आप बना सकते हो, तो कुछ सोचो, कुछ करो, तो उन्होंने पूछा कि कैसे करेंगे, तो मैंने का नदियों को बीमार करने का ज्यादा काम सरकार ने किय सरकार की जित्ती भी municipal corporations हैं उन सब ने नदियों की जमीन पर कबजे करके अपने दफ्तर ये वो सब बनाया है तो नदियों पर जो अतिकर्मन हो रहा है वो सबसे जादे सरकारे करती हैं और दूसरा जो नदियों में परदूशन है परदूशन को रोपने के लिए municipal corporation होता है वो भी सरकारी है तो municipal corporation को किसने राइट दिया है कि जिस नदी में अविरल निर्मल जल बैता था उसमें आप गंदा पानी डाल दो तो ये भी आपका सरकार कर रहा है और तीसरा जो नदियों में खनन हो रहा है माइनिंग हो रहा है और नदियों का जो पीने के लायक जो अच्छा पानी है उसको बड़े लोग उठाके इंडस्ट्री उठाके नदियों को सुखाने का काम कर रहे हैं उनके license भी आप नहीं दिये हैं तो ये जो नदियों की हत् काम है इस काम में जादेतर भूमिका जब हम ढूंगते हैं तो सरकारों की नजर आती है इसलिए इनको ठीक करने का काम भी सरकार ही करेंगी तो सरकार भी करेगा और समाज भी करेगा दोनों मिलकर करेंगे क्योंकि ये केवल सरकार का काम नहीं हो सकता सरकार ने तो बिगाड दिया जो बिगाडना था अब यदि इनको ठीक करना है तो दोनों मिलकर ठीक करें तो यह अभी चीफ सैटिकई की अद्धश्टा में बिना किसी राजनेतिक दलगत राजनेति से दूर कासाल गंगा में कासाल गंगा शुराबूर की एक नदी है उस नदी पर 23 गाओं है जब ये नदी प्रहरी नुक किये रहे है वो नदी प्रहरी उनने हर गाओं में जाकर और वहां पर पानी की क्या समस्या है उनके गाओं में कोई तालाब है क्या और तालाब की आज की परिस्तिती क्या है उनके गाओं में जो ओडे नावे जा रहे हैं उस पे पान है क्या और उसकी क्या परिस्तिती में उसमें काड़ पर क्या है क्या उसकी वाइट निंग का काम वहां पर जो फॉरेश्ट एरिया है उस पॉरिष्ट एडिया पर क्या पॉजिशन है। वहां पर पारम पर एक स्थानिक ज्यान है पानी के व्यवस्तापन का तो वो अपने पानी को कैसे बचा के रखते थे और अभी कैसे वो चूप चुकी है लगी तो फिर से उस नदी को पुनर जीवित करनी के लिए क्या करना चाहिए ऐसे 23 मों में घुम के वहां पर जो प्रद रहा है और तो जो सोमस्या है जैसे अंषु को एक स delay कर दिया कहां पर दो रोडो करदू कर दिया और कुछ गरबंने और चुम् túться उता गया है तो उनकी नोदी पानी बंदनन शम्ता कम वह गई, तो थोडी बारीस ज्यादा हो गई तो उदर पूर परिस्थिती निर्मान हो जाती है और वो पानी पूरा बह जाता है, और वो पानी बहने के बाद उस गाउम में दुश्कार हो जाता है, क्योंकि पानी तो वहाँ पर स्टोर नहीं हुआ, तो दुशकाड और पूर और पुलूशन की समस्याओं के उपर मात देने के लिए हर गाओं में ये जाकर विजिट करके एक रिपोर्ट तयार हो गई है, वो रिपोर्ट करेक्टर के पास जाके उसने जो 20 डिपार्टमेंट् जैसे pollution control board हो गया, groundwater survey development authority हो गई, forest department, social forestry department, rural affairs department, इस तरह के जो 25 डिपार्टमेंट, पानी और agriculture department, water resources department, minor irrigation, जिला परिशर्थ, ये सब डिपार्टमेंट के जो अपनी-अपनी schemes चल रही है, जैसे जल्यूपती शिवार चल रही है, तो वो गाड़-गाड़ाई चकाम ते त्या अपनीश टेमरे की रिपोर्ट